हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे functional ANATOMY OF FEMALE REPRODUCTIVE SYSTEM। Female reproductive system is very important. यहाँ पे चेंजेस होते हैं ओवरीज में और आपकी यूट्राइन साइकिल के अंदर, यानी यूट्रस के अंदर जो चेंजेस होते हैं उसे यूट्राइन साइकिल कहते हैं। ओवरीज में जो चेंजेस होते हैं उसे हम ओवेरियन साइकिल कहते हैं। ओवरी से एवरी मंथ ओवा, ओवरी से बाहर रिलीज होता है और वो through the fallopian tube uterus में आता है। If at that time coitus occur तो फर्टिलाइजेशन हो जाता है, अदरवाइज जो यूट्रस की एंडोमेट्रियम है वो शेडिंग होके एज द मेंस्ट्रुअल ब्लड बाहर आ जाती है। अब हम सबसे पहले पढ़ेंगे कि इसकी जो एनाटमी है, ये यूट्रस किस तरीके से बॉडी में सिचुएटेड है, ओवरी कहाँ पे है और external genitalia and internal genitalia के फॉर्म में हम इसको पढ़ेंगे। तो एक्सटर्नल जेनाइटेलिया में सबसे पहले यहाँ पर एक ये, अ, एंटीरियरली एक रेज्ड पोर्शन होता है, थोड़ा उठा हुआ पोर्शन होता है जिसको हम कहते हैं मॉन्स प्यूबिस। और ये पोर्शन है वेस्टिबुलर पोर्शन, इसे कहते हैं हम वेस्टिब्यूल। इस वेस्टिब्यूल में सबसे आउटर साइड में होता है लेबिया मेजोरा। मेजोरा होता है, मेजर वर्ड से बना है मेजोरा। तो ये एक स्किन का एक थिक फोल्ड होता है, थिक फोल्ड होता है जिसको हम लेबिया मेजोरा कहते हैं। और उसके अंदर की तरफ स्किन का ही बना हुआ एक थिन फोल्ड होता है जिसको हम लेबिया माइनोरा कहते हैं। यहाँ पर labia majora is analogous to scrotum of the male genitalia, यानी कि ये मेल जेनाइटेलिया का के स्क्रोटम के सिमिलर टाइप ऑफ स्ट्रक्चर है, क्योंकि ड्यूरिंग डेवलपमेंट क्या होता है, मेल और फीमेल दोनों का डेवलपमेंट सेम तरीके से शुरू होता है। बाद में लेटर स्टेजेस में वो चेंजेस आते हैं कि फीमेल, अ, फीमेल में कन्वर्ट हो जाता है, और अगर म-, मेल, अ, पर्सन है मतलब तो जैसे मेल का डेवलपमेंट हो रहा है तो मेल के ऑर्गन्स में, अ, कन्वर्ट हो जाता है। तो फीमेल्स में आगे जो डेवलपमेंट है उसमें लेबिया मेजोरा बन रहा है, लेकिन मेल्स में स्क्रोटम बन रहा है सेम स्ट्रक्चर से। अब ये जो वेस्टिब्यूल है इसमें दो ओपनिंग होती है, एंटीरियरली यूरेथ्रल ओपनिंग होती है जिससे यूरिन, अ, पास होता है, और पोस्टीरियरली और थोड़ा सा मतलब पोस्टीरियरली होता है डाउन होता है, पोस्टीरियरली वेजाइनल ऑरिफिस होता है जिससे एवरी मंथ मेंस्ट्रुअल ब्लड बाहर आता है और डिलीवरी के टाइम पे बेबी यहाँ से आउट होता है। और ये जो यहाँ पर आगे की तरफ में एंटीरियरली एक टिश्यू होता है, that tissue is a erectile tissue and this is known as clitoris. और ये क्लाइटोरिस मेल के किस ऑर्गन से एनालॉगस है? पेनिस से एनालॉगस है, यानी कि इसमें जो डेवलपमेंट में मेल एक्सटर्नल जेनाइटेलिया में पेनिस बना, उसी स्ट्रक्चर से इस फीमेल्स में क्लाइटोरिस बनता है। सो दिस इज, और पीछे की तरफ में पोस्टीरियरली एनल ऑरिफिस होता है।
ये आपका फीमेल जेनाइटेलिया है, एक्सटर्नल जेनाइटेलिया। अब वेजाइनल ऑरिफिस का इंटरनल जो ओपनिंग है वो वेजाइना है, वेजाइना और उसके ऊपर आएगा सर्विक्स और फिर आएगा यूट्रस। और यूरेथ्रल जो ऑरिफिस है ये आपका यूरेथ्रा एंड यूरिनरी ब्लैडर इसके अंदर, मतलब, आ, जो अंदर जो है आपका यूरेथ्रा एंड यूरिनरी ब्लैडर है। अब ये वेजाइना किस तरीके से सिचुएटेड होता है, वेजाइना एंड यूट्रस, तो यहाँ बॉडी में क्या होता है, ये एंटीरियर पोर्शन है और ये पोस्टीरियर है, यानी बैक साइड का पोर्शन है। तो एंटीरियरली ये क्या होता है, एंटीरियरली यूरिनरी ब्लैडर होता है और पोस्टीरियरली रेक्टम होता है। यानी कि जो आपका ये, अ, यूट्रस है, यूट्रस सर्विक्स एंड वेजाइना, ये बीच में है और इसके आगे की तरफ में यूरिनरी ब्लैडर है और पीछे की तरफ में रेक्टम है जो कि जीआईटी का पार्ट है। इसीलिए क्या होता है, जब हमें बेबी को डिलीवर कराना होता है थ्रू सिजेरियन सेक्शन, तो एक क्या होता है कि यहाँ पे एक इस तरीके से इंजेक्ट, इन, इंसीजन लगाया जाता है। जैसे पहले के, पहले क्या होता था, पहले के टाइम पे यहाँ पर जो इंसीजन लगाया जाता था वो वर्टिकल लगाया जाता था, यानी बेबी को जो डिलीवर कराते थे सिजेरियन सेक्शन से वर्टिकल से कराते थे। लेकिन इसके अपने बहुत सारे साइड इफेक्ट्स थे, ऊपर से इसमें जो स्कार मार्क होता था बहुत बड़ा दिखाई देता था। अब धीरे धीरे फिर ये रिप्लेस हुआ और आज के टाइम पे सब में एक ट्रांसवर्स इंसीजन लगाया जाता है ये। तो ट्रांसवर्स इंसीजन लोअर होता है और इसके कॉस्मेटिक इफेक्ट अच्छे हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा इसमें स्कार मार्क नहीं दिखाई देता, और भी अदर बेनिफिट्स होते हैं इसके। तो जब ये इंसीजन लगाया जाता है तो उस टाइम बहुत ध्यान रखना है, क्योंकि सबसे पहले कौन सा स्ट्रक्चर आएगा, यूरिनरी ब्लैडर, उसके बाद ही तो आप यूट्रस तक पहुंचेंगे। तो इसके लिए आपको दो प्रिकॉशन रखनी होती है कि सबसे पहले तो सिजेरियन सेक्शन से पहले यूरिनरी ब्लैडर को खाली करा लिया जाता है। एक कैथेटर, एक जैसी ट्यूब टाइप स्ट्रक्चर होती है, कैथेटर बोलते हैं उसको, उस कैथेटर की हेल्प से यूरिनरी ब्लैडर में उस कैथेटर को डाल दिया जाता है through the help of this urethral orifice. यहाँ से हम उसको जो कैथेटर होता है उसको अंदर इंसर्ट करते हैं, वो कहाँ जाता है, यूरिनरी ब्लैडर में, और यहाँ से ये यूरिन खाली हो जाता है। उसकी वजह से यूट्रस, ये यूरिनरी ब्लैडर थोड़ा वैसे ही नीचे आ जाता है, तो यहाँ पर इंसीजन लगाना थोड़ा सेफर है। ओके, और दूसरा वैसे भी इसको ध्यान रखा जाता है, कुछ हमारे पास जब हम इंस्ट्रूमेंट, कुछ इस टाइप के इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिससे इसको हम यहाँ रख के उसको थोड़ा नीचे पुल कर लेते हैं। सो, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि during caesarean section urinary bladder को इंजरी से बचाना होता है। अदरवाइज क्या होता है कि अगर इंजरी इसमें हो गई यूरिनरी ब्लैडर में तो हो सकता है कि जैसे हम नॉर्मली यूरिन को अपना होल्ड कर पाते हैं, तो अगर इंजरी हो गई तो यूरिन को होल्ड नहीं हो पाता, यूरिन कई बार ऐसे बहुत फ्रिक्वेंटली यूरिन हो सकता है। तो मीन्स ये इंजरी से बचाना होता है, ये एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर से इस इंपॉर्टेंस को समझा जा सकता है। तो यूरिनरी ब्लैडर एंटीरियर है और पोस्टीरियर क्या है आपका रेक्टम होता है। तो ये यूरिनरी, अब इसमें क्या क्या स्ट्रक्चर है, यहाँ पर सबसे बाहर हमने कौन सा ऑरिफिस है, वेजाइनल ऑरिफिस, यानी वेजाइनल ऑरिफिस इस तरीके से वेजाइना में कन्वर्ट होगा यहाँ पे अंदर। तो ये वेजाइनल ऑरिफिस Vaginal orifice open into the vagina. ये वेजाइना एक ट्यूबुलर टाइप की स्ट्रक्चर होती है और इसकी जो लेंथ होती है वो होती है ऑलमोस्ट एट सेंटीमीटर। लेकिन ये वेजाइना बहुत ही मतलब अंदर की तरफ फोल्डेड रहता है और ये बहुत स्ट्रेचेबल होता है। तो अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट ये वेजाइना, अ, स्ट्रेच कर सकता है। जैसे ड्यूरिंग बेबी का जो पार्चुरेशन होता है, जैसे बेबी की डिलीवरी के टाइम पे ये स्ट्रेच हो सकता है काफ़ी टाइम उस तक, और ये इसकी लेंथ भी इंक्रीज हो सकती है। और इस वेजाइना में अकॉर्डिंगली चेंजेस भी आते हैं। जैसे हमारी जो साइकिल होती है उसमें सबसे पहले जो फॉलिकुलर फेज है उसमें एस्ट्रोजन हाई होता है और जो बाद की जो फेज होती है ल्यूटियल फेज उसमें प्रोजेस्ट्रॉन हाई होता है। तो जो स्टार्टिंग में फॉलिकुलर फेज है उससे एस्ट्रोजन की हेल्प से ये एक, अ, थिन टाइप का लिक्विड सिक्रीट करता है और उस थिन टाइप के लिक्विड से क्या होता है कि स्पर्म की एंट्री में हेल्प मिलती है क्योंकि वो थिन फ्लूइड होता है। और आफ्टर 14 डेज जब ल्यूटियल फेज शुरू होती है, क्योंकि अगर फर्टिलाइजेशन होना होगा तो 14 डेज से पहले पहले हो जाएगा, मतलब 14 डेज के आसपास जब ओवा रिलीज होता है तो फर्टिलाइजेशन हो चुका होगा। तो अब चाहते हैं कोई इन्फेक्शन ना एंटर करे और, अ, और कोई एक्स्ट्रा स्पर्म ना एंटर करे, उसके लिए क्या होता है ल्यूटियल फेज में with the help of progesterone effect ये जो वेजाइना का, अ, लिक्विड होता है थिक हो जाता है। ओके, तो यानी कि वेजाइना में भी साइक्लिकल चेंजेस होते हैं according to the hormonal time, according to the menstrual different phases. अब ये जो वेजाइना है ये खुलता है ऊपर यूट्रस में। अब अगर आप देखेंगे तो यूट्रस जो है ना वेजाइना से एक थोड़ा एंगल बनाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये एक एंगल बनाता है। अब इस यूट्रस में ये नौ, अ, ये तो यूट्रस की बॉडी होती है और इसका जो ओपनिंग जहाँ पे ये, अ, यूट्रस जो है जहाँ पे वेजाइना में ओपन हो रहा है उसको हम बोलते हैं सर्विक्स। और सर्विक्स जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है क्योंकि सर्वाइकल डायलेटेशन कई बार बहुत सारे, अ, बहुत सारे इन्वेस्टिगेशंस पे सर्वाइकल डायलेटेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ज-, अगर आपको यूट्रस से कोई टिश्यू लेना है फॉर द टेस्टिंग, यानी एंडोमेट्रियल टिश्यू की टेस्टिंग करनी है, तो सबसे पहले क्या होता है हमारे पास एक, अ, कुछ इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं इस टाइप के और वो अलग-अलग साइज़ के होते हैं, थिकनेस उनकी मोटी होती है अलग-अलग, उनको हम साउंड कहते हैं। तो हम पहले क्या करते हैं, छोटा पतला वाला इसमें डाल के इसको डायलेट करते हैं, फिर उसके बाद और थोड़ा मोटा डालते हैं, तो मतलब इतना करते हैं कि अंदर ये हम एक, अ, टिश्यू, एक you can say एक ट्यूब के थ्रू जाके वहाँ से हम क्यूरेटाज कर सकें, यानी कि वहाँ से टिश्यू ले सकें। तो उसको हम कहते हैं डी एंड सी। क्या कहते हैं डी एंड सी का मतलब है डायलेशन एंड क्यूरेटाज। ऐसे ही अगर कोई जैसे किसी को अबॉर्शन हुआ या अबॉर्शन करना है, मेडिकल अबॉर्शन, तो उसके लिए भी डी एन सी किया जाता है, यानी डायलेशन करके क्यूरेटाज किया जाता है। जो भी टिश्यू वहाँ पर बचा हुआ है बेबी का, जैसे पहले हम क्या करते हैं मेडिसिन देते हैं, और फिर उसके बाद में जो अगर टिश्यू बचा रह जाता है, ब्लीडिंग हो रही है लेडी को, तो उसको हम क्यूरेटास की हेल्प से निकाल लिया जाता है। So this cervical dilatation is very important part. और साथ में जब डिलीवरी होती है तो सबसे पहला जो स्टेप होता है वो सर्वाइकल का डायलिटेशन होता है, तभी बेबी नीचे आएगा। Cervical dilatation is all important feature होता है। उस सर्वाइकल डायलिटेशन को देखकर एक आइडिया लगाया जाता है कि बेबी के डिलीवरी में कितना टाइम बचा हुआ है, यानी कितनी जल्दी वो हो पाएगी। अब इस यूट्रस का स्ट्रक्चर है, इसको हमने बनाया यहाँ पे। यूट्रस में फंडस पोर्शन होता है ऊपर, ये फिर बॉडी होता है और लोअर पोर्शन है सर्विक्स। इस सर्विक्स के दो ऑस ओपन होते हैं, जिसमें ये यूट्रस की मेन बॉडी से ओपन होता है उसको हम बोलते हैं इंटरनल ऑस, और जिसमें ये वेजाइना के साथ खुलता है उसे हम कहते हैं एक्सटर्नल ऑस। ओके, ये हमारी होती है यूट्राइन कैविटी और ये है वेजाइना। ये यूट्राइन कैविटी इधर की तरफ यहाँ से एक फैलोपियन ट्यूब निकलती है, ये है फैलोपियन ट्यूब। इस फैलोपियन ट्यूब की लेंथ होती है टेन टू फिफ्टीन सेंटीमीटर और इसके जो पार्ट्स होते हैं वो होते हैं isthmus, starting portion, middle portion is ampulla and the last portion is infundibulum with fimbria. इसमें फिम्बर लाइक फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनको फिम्ब्रिया कहते हैं। तो जब ओवा से, ये ओवरी से, ये ओवरी एक्चुअली डायरेक्ट कनेक्टेड नहीं होती इस फैलोपियन ट्यूब से, ये यहाँ पर पेरिटोनियम में पड़ी होती है और यूट्रस से अटैच रहती है, लेकिन डायरेक्टली ओवा का कनेक्शन डायरेक्टली नहीं है, ये पेरिटोनियल कैविटी में पड़ी हुई है जो कि 10 ग्राम की ओवरी होती है अप्रॉक्सीमेटली। आप ऐसे याद रखेंगे 10 और ये भी 10 टू 15 या उससे थोड़ा सा कम जो है 8 सेंटीमीटर वेजाइना की लेंथ होती है। तो जब एवरी साइकिल में जब यहाँ से ओवा निकलता है तो ये जो फिम्ब्रिया है, इन फिम्ब्रिया की मूवमेंट होती है इस तरीके से और ये उस ओवा को कैच कर लेते हैं। तो फिम्ब्रिया की हेल्प से ओवा कैच होता है और ओवा जो है आपका इस फेलोपियन ट्यूब में जाता रहता है। अगर उस टाइम पे कोइटस होता है तो यहाँ से स्पर्म जाता है और स्पर्म जाके यहाँ जाके स्पर्म ये ओवा के साथ में मिलता है और यहाँ पे आपका फर्टिलाइजेशन होता है। तो what is the fertilization, where the fertilization occur? In the ampulla of the fallopian tube. Okay, so this is about the internal and external genitalia of the females. अब नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे कि ये जो ओवा में से ओवरी, uh, जो ओवरी है, ओवरी में ओवा कैसे बन रहा है, that is known as oogenesis. Thank you so much students.